जब हम अमन की बात करते हैं, भाईचारगी की, दोस्ती की, तो उसके लिए प्लेटफॉर्म्स Pakistan में बहुत कम हो गए हैं। Play Entertainment का बहुत शुक्रिया।
हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, हम यही चाहते हैं कि कोई भी ऐसा टैलेंट जो चाहता है शोकेस होना, तो ये हमारी प्रायोरिटी होती है कि हम उसको फैसिलिटेट करें, उनको एंटरटेन करें और उनको शोकेस करें। क्या ऐसी चैलेंजिंग चीज़ें हैं जो Documentary Filmmaker को फेस करनी होती हैं?
वो कहानियाँ ढूंढना जो लोगों ने कभी नहीं देखी हों, उसके बाद लोगों को कन्विंस करना। एक हमारा प्रोडक्शन हाउस है जिसको हम कहते हैं Mehrdar art and production. Mehrdar mean the door of love, the door of peace. अगर आपको ठहराव, सब्र और बर्दाश्त सीखना है तो वो आपको एक औरत ही सिखा सकती है।
वाह वाह वाह, क्या बात, क्या बात, ज़बरदस्त बात।
जब बच्चा मस्ती करता है क्लासरूम के अंदर तो टीचर सज़ा के तौर पे उसको लड़की के पास बिठाती है।
हमारे इतने नसीब का, हमारे टाइम में तो लड़कियां थी नहीं। <laughs> बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Play On With Arshad Malik के साथ welcome करते हैं आप सबको और उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज की जो Podcast है वो बहुत ही स्पेशल होने वाली है। उसकी वजह मैं आपको बताता चलूँ, क्योंकि जितने भी लोग इस वक्त आर्ट से रिलेटेड जो आर्ट को पसंद करते हैं वो तो I am sure इससे ज़रूर महसूस होंगे, क्योंकि आज की Podcast में हमने एक ऐसे एक्टिविस्ट को मदऊ किया है जो इटसेल्फ कम्युनिटी के लिए बहुत काम कर रहे हैं, documentary film Documentary Filmmaker हैं और बड़ा नाम है उनका, और मैं ख़ुद उनसे काफ़ी जो है वो इंस्पायर्ड हूँ। और I am sure जब आपका ये सेशन शुरू होगा हमारे साथ और उनके साथ तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। तो welcome करते हैं Muhammad Faheem को। अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम अस्सलाम अरशद भाई, मैं फर्स्ट क्लास.
कैसे हैं आप? आपको फ़हीम ये चीज़ पता है कि पता तो हो गया I am sure कि मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ,
<laughs> Why not, why not.
क्योंकि मैं अपने व्यूअर्स को बताता चलूँ कि फ़हीम एक ऐसे ऐसी पर्सनैलिटी है मेरी मेरी लाइफ में कि ज़िंदगी में काफ़ी लोग आते हैं और जाते हैं और कुछ अच्छी चीज़ें, अच्छी बातें, अच्छी यादें छोड़ जाते हैं। तो एक ऐसे शख्सियत के सामने मैं आज बैठा हूँ कि जिन्होंने मेरी लाइफ में काफ़ी इम्पैक्ट क्रिएट किया है, क्योंकि पीस को भी रिप्रेजेंट करते हैं और सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट तो आपने क्रिएट किया है, मेरी लाइफ में काफ़ी आपने जो है वो क्या कहूँ मैं उसको, बड़ा ज़बरदस्त सा काम किया आपने मेरी बिल्डिंग के लिए, मेरी सोच के लिए। तो फ़हीम, thank you कि आप ये काम कर रहे हैं सबसे पहले तो, और आ, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने टाइम निकाला और आज इस Podcast की ज़ीनत बने। तो फ़हीम, सबसे पहले बताएं, रिलैक्स हैं आप, ठीक हैं, कैसे हैं, ऑल गुड?
मैं बिल्कुल रिलैक्स हूँ और हमेशा रिलैक्स ही रहते हैं।
वो तो सर आपसे पूछने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आज आजकल माशाअल्लाह सोसाइटी में काफ़ी चीज़ें अनसर्टन हो रही हैं, तो उस लिहाज से मैंने पूछा क्या चल रहा है, बताएं सर आजकल।
हो रही हैं सर, बिल्कुल। First of all thank you so much, आपने आज हमें यहाँ मदऊ किया, हमें प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया from the platform of Play Entertainment.
प्लेजर सर, प्लेजर।
Play Entertainment का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने जो है, क्योंकि प्लेटफॉर्म जो है आजकल बहुत कम हो गए हैं बातचीत करने के लिए, गुफ्तगू करने के लिए, और वो भी ख़ास तौर पे जब हम एक्टिविज़म की बात करते हैं, जब हम अमन की बात करते हैं, भाईचारगी की, दोस्ती की, तो उसके लिए जो है प्लेटफॉर्म्स Pakistan में बहुत कम हो गए हैं। सो उसके लिए thank you so much.
Sir pleasure. Play Entertainment जो हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, हम यही चाहते हैं कि यूथ को एम्पावर किया जाए और कोई भी ऐसा टैलेंट जो चाहता है शोकेस होना, तो ये हमारी प्रायोरिटी होती है कि हम उसको जो है वो फैसिलिटेट करें, उनको एंटरटेन करें और उनको शोकेस करें। ये हमारा कोर सर वो है।
क्या बात है।
कोशिश करते हैं, I am sure कि वहाँ तक पहुँचे। ऑब्वियसली आपको पता है जिस तरह काम चल रहा है तो मुश्किल हो जाती हैं चीज़ें। फ़हीम, आप डॉक्यूमेंट्री बनाते हैं, Documentary Filmmaker हैं आप माशाल्लाह। वैसे तो आप प्रोड्यूसर भी हैं, प्रोडक्शंस भी करते हैं, मैंने भी आपकी प्रोडक्शन पर काफ़ी काम किया है। ज़रा बताएं ना कि डॉक्यूमेंट्री ही क्यों?
हम्म हम्म सो बेसिकली अरशद भाई, डॉक्यूमेंट्री हमने इसलिए चूज़ किया, मैंने ख़ास तौर पे अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि सच्ची कहानियों से मुझे बहुत दिल लगी है, बहुत लगाव है मेरा कि जो ओरिजिनल स्टोरीज़ हैं उनको आगे आना चाहिए। तो हालांकि मैंने काफ़ी सारी फ़िक्शन फ़िल्में भी बनाई हैं, और लेकिन जो मज़ा आता है, दो जो दिल को सुकून मिलता है, वो मिलता है डॉक्यूमेंट्रीज से।
हम्म।
तो क्योंकि हम इंडिजीनियस लोग हैं और कम्युनिटी के लोग हैं, ग्राउंड के लोग हैं, तो मुझे लगता है कि जो ग्राउंड की कहानियाँ हैं, जो ग्राउंड की सच्चाई है, उसको लाना बड़ा ज़रूरी है।
हम्म,
तो आ, मेरा ताल्लुक़ चूँकि लियारी से है, मैं लियारी में बड़ा हुआ हूँ, अब भी मैं वहीं पे रहता हूँ। तो लियारी में बहुत सारी ऐसी कहानियाँ थी, बहुत सारे ऐसे स्टोरीज़ थे, क्योंकि मैं समझता हूँ कि लियारी एक सिनेमा है।
बिल्कुल।
तो आ, उन उस सिनेमा को उसी एक्चुअल शक्ल में आगे लाना बहुत ज़रूरी था। So that's why we choose the documentary कि यार ऐसे कहानियाँ, ऐसे किस्से जो आ, आपकी ज़िंदगी में इम्पैक्ट क्रिएट करती हैं, जो सच्ची कहानियाँ हैं। क्योंकि जब आप दिल से जो बात करते हो, ऑन the spot जो आप बात करते हो, उसकी बात ही कुछ और होती है। So that's why I personally you know love documentaries. और उसमें थोड़ी ठहराव भी है कि आप सुकून से, सब्र से बात कर सकते हैं लोगों के साथ, उन्हें कन्विंस कर सकते हैं, मोबिलाइज़ कर सकते हैं। So that's why I personally. और फिर मुझे लगता था कि यार जो मेरी पर्सनालिटी है, एक होता है ना कि जो आप काम करते हो आपको लगता है कि यार आ, कौन सा काम आपके पर्सनालिटी को सूट करता है। तो मुझे ऐसा लगा कि यार मेरी पर्सनालिटी के साथ documentary is very associated with my personality. That's why I choose documentary films.
नहीं, मैंने आपके काम तो खैर देखा है और आप बड़ा ही, मैं अपने व्यूवर्स को भी बता दूं, बहुत ही क्रिएटिव इंसान हैं, तख्लीकी इंसान, मेरे वैसे भी बड़े फेवरेट हैं। और जो इलाका, जो लियारी आपने बताया और मैं अपने देखने वालों को भी बता दूं कि हम सेम ही जगह से दोनों ताल्लुक़ रखते हैं, क्योंकि हमारी बेस लियारी की बनी हुई है और, और जिस तरह का वहाँ जो इन्होंने बताया कि सिनेमा है वो इटसेल्फ, इतनी कहानियाँ हैं, इतना कुछ कहने को है वहाँ, क्योंकि माजी में कुछ ऐसी तल्ख चीज़ों की वजह से लियारी को शायद याद रखा होगा, लेकिन अब जो ऐसे चेहरे आ गए हैं तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम हो रहा है, बहुत अच्छी चीज़ें हो रही हैं। मतलब मैं पर्सनली मतलब मतलब अगर कहीं आप कराची को देखना है ना, अगर एक एक अलग स्केल पे, तो आप लियारी आएँ। Pakistan को देखना हो, कराची भी क्यों, तो आप लियारी आएँ और रात के दो बजे आएँ, तो आपको नज़र आएगा कि कितनी जो है ना डाइवर्सिटी है वहाँ पे, कितने लोग प्यार करते हैं वहाँ पे।
वाकई।
और मैंने तो अब अब तक जितना भी लर्निंग मैंने फ़हीम की है, जितनी भी मैंने सीखी है, वो वो यही इलाके से जुड़ी हुई है, क्योंकि कहानी वही है।
क्योंकि जो चीज़ें आप गली मोहल्लों से सीखते हो, मुझे नहीं लगता कि वो चीज़ें आप स्कूल से सीखते हो।
एग्जैक्टली, हाँ,
जो चीज़ें आप आ, मिट्टी से खेल के सीखते हो, तो I don't think so कि आप वो किसी पार्क में जाके सीखते हो।
ऐसा ही है, ऐसा ही। ग्रास के साथ देखिए, जब भी आप रूट्स के साथ जुड़ते हैं ना, तभी कुछ निकल के आता है। अच्छा भाई, डॉक्यूमेंट्री तो आप बना रहे हैं माशाल्लाह, और अभी रिसेंट आपने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई भी है, वो भी हम कोशिश करेंगे कि मैं फ़हीम को एक चीज़ बता दूं कि फ़हीम, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने बहुत सारी फ़िल्में बनाई हुई हैं और आपने बहुत सारे, आपका मैंने डाटा देखा हुआ है इसलिए मैं कह रहा हूँ, तो अगर आपको लगे कभी भी कि आप कहीं वो चीज़ चैनलाइज़ करना चाहते हैं, तो Play Entertainment आपको जो है वो अपनी स्क्रीन देने के लिए रेडी है। आपका कंटेंट हमारे लिए प्लेजर होगा, ये नहीं कि हम कोई आपके ऊपर कोई अल्लाह माफ़ करे कोई ऐसी बात करेंगे जी हम आपको वो करेंगे, ये हमारे लिए बड़ा ऑनर की बात होगी कि जी आप अपना कंटेंट किसी भी लेवल का, क्योंकि एक तो हमने साथ भी किया था, हम आपस में एक साथ, वो बड़ी अच्छी सीरीज़ थी, मैंने बात की थी वो, इंशाल्लाह मुझे लगता है हम दोबारा इसका टीवी पे प्रीमियर करेंगे, क्योंकि वो बड़ी, मुझे ऐसा लगता है जिस तरह की वो कहानी थी वो सबको सुननी चाहिए, सबको देखनी चाहिए।
एग्जैक्टली। ज़बरदस्त। वाकई।
तो आपको मैं यकीन करें जो भी लियारी से रिलेटेड लोग हैं, चाहे कराची से चाहे Pakistan से, मैं सबके लिए कह रहा हूँ कि जो भी कंटेंट क्रिएटर है, जो भी ऐसा समझता है कि आ, उसका कंटेंट में कुछ है और वो कुछ करना चाहता है सोसाइटी के लिए, तो वो Play Entertainment की स्क्रीन उसके लिए हाजिर है। ये हमने ख़ास बात की हुई है।
ये बहुत ज़बरदस्त आपने अरशद भाई बात कही कि प्लेटफॉर्म की, क्योंकि अगेन प्लेटफॉर्म्स की कमी है और बायस से फ़ख्र होगा हमारे लिए कि अगर हम जिन बच्चों को काम सिखाते हैं, जो लियारी के स्टूडेंट्स हैं, उनके भी काम को हम यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ताकि जो आने वाले बच्चे हैं, जो आने वाला जनरेशन है, वो ये ना समझे कि यार हम जो काम करते हैं वो बेफजूल है, उसको तो बस वही तक महदूद है और उसे तो यूट्यूब में ही जाना है, आखिरी प्लेटफॉर्म वही है।
एग्जैक्टली, और वहीं तक महदूद है थोड़ा सा।
तो ऐसा नहीं होगा। This is a great opportunity कि क्योंकि मैं ना सिर्फ डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाता हूँ बल्कि हम काम सिखाते भी हैं बच्चों को, खुद भी सीख रहे हैं अभी, we are in learning process और इंसान ज़िंदगी भर सीखता रहता है।
जी जी बिल्कुल।
और समटाइम ऐसा भी हुआ है कि हमें बच्चों से सीखने को ज़्यादा मिला है कि वो जिस तरह की चीज़ें सिखा के जाते हैं आपको, आप हैरान हो जाते हो कि यार ये मुझे क्या सिखा के गया।
बस नई जनरेशन तो वैसे ही अपडेटेड है ना, वो ऑलरेडी कुछ उनके अंदर, मैं अक्सर कहता हूँ कि वो कुछ मिक्स हुआ हुआ है उनके अंदर कि ये कुछ सिखाने ही आए हैं। अच्छा भाई, मुझे ये बताएं कि डॉक्यूमेंट्री बनाते हुए मोस्ट चैलेंजिंग क्या चीज़ लगती है आपको, कि क्या ऐसी चैलेंजिंग चीज़ें हैं जो Documentary Filmmaker को फेस करनी होती हैं या पड़ती हैं?
सबसे जो मुश्किल काम है Documentary Filmmaker के लिए वो सब्जेक्ट्स ढूंढना, वो कहानियाँ ढूंढना जो लोगों ने कभी नहीं देखी हों। और जब वो कहानियाँ मिल जाती हैं तो उसके बाद का जो प्रोसेस है वो ज़्यादा मुश्किल है कि लोगों को कन्विंस करना कि जी हम आपकी कहानी को दिखाना चाहते हैं। डॉक्यूमेंट्री एक ऐसी चीज़ है कि आप आ, वो फ़ौरन से नहीं बना सकते। जब पहले हम डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाते थे, आज से अगर एक डॉक्यूमेंट्री मैंने छः साल पहले या दस साल पहले या आठ साल पहले बनाई है, मुझे ऐसा लगता है कि वो सिर्फ टेस्टिमोनियल्स हैं, वो डॉक्यूमेंट्रीज़ नहीं हैं। अब जाके इतने अरसे बाद हमें समझ आया है कि डॉक्यूमेंट्री होती क्या है। डॉक्यूमेंट्री एक बहुत लंबा प्रोसेस है। सबसे पहला काम आपने जो करेक्टर है आपका, आपने उनके साथ दोस्ती करनी होती है, आपको बगैर कैमरे के जाना है, आपको सारे मफाद एक साइड पे रखने होते हैं अपने। सो जो आपके अंदर का इंसान है, पहले आपको उसको बाहर निकालना पड़ता है। अगर आप अच्छे इंसान हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि एक अच्छा फ़िल्म मेकर होने से पहले एक अच्छा इंसान का होना बड़ा ज़रूरी है। अगर आप अच्छे इंसान हैं, अगर आपको लगता है कि वाकई आप सिंसियर हैं उस कहानी के साथ, उन लोगों के साथ, उस कम्युनिटी के साथ, then you can go to the community and mobilize characters and peoples and stories. Then उसके बाद फिर आपका तीसरा प्रोसेस होता है जब आप उनसे कहते हो क्या ये अच्छा होगा अगर मैं ये स्टोरी आपकी दुनिया को दिखाऊं। और समटाइम ऐसा भी हुआ है कि दो दो महीने बात करने के बाद करेक्टर्स ने हमें मना किया है। कभी कभी ऐसा भी हुआ है कि एक महीने में वो कन्विंस हो जाते थे। ऐसा भी हुआ है कि वो घर नहीं ले जाते थे अपने, कि भाई ठीक है आप होटल में बैठे हैं, ढाबे में बैठे हैं या किसी और जगह बुला लें, ऑफिस में बुला लें, अपने घर में आप नहीं आए क्योंकि वहाँ पे फीमेल्स हैं, बच्चे हैं, ज़ाहिर है हर कोई अपनी कहानी उस तरह से नहीं बताना चाहता आपको, हर किसी की एक प्राइवेसी होती है।
हाँ।
सो बहुत सारे ऐसे करेक्टर्स भी होते हैं कि वो आपको अपने घर में इनवाइट करते हैं और बड़ा दिल चाहिए होता है इसके लिए कि यार आप कैमरे के साथ किसी के घर पे जाएं और वहाँ पे वो आपको खाना भी खिला रहे हैं, आपसे बात भी कर रहे हैं। और हमने ऐसे भी वक्त गुजारे हैं कि करेक्टर्स के घर में हमने वक्त गुजारे हैं एक एक हफ्ता, जब हम शहर से बाहर होते थे तो हमें बुलाते थे कि यार आप यही स्टे करोगे हमारे पास। तो ये कुछ स्टेजेस हैं तो जो मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग है कि आपको अपने अंदर का जो अच्छा इंसान है उसको बाहर लाना है।
वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत अच्छे से आपने उसको डिस्क्राइब किया है। फ़हीम, आप एक ऐसे फ़िल्म मेकर हैं जो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल के साथ, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल के साथ आए हैं। तो जब इस तरह की देखें हमारी सोसाइटी में जो काम अगर हम नॉर्मली सोचते हैं तो हम कहते हैं कि यार कहीं ऑफिस जॉब मिल जाए, कहीं ऐसी नॉर्मल इंसान की तो ये सोच होती है कि यार बस इतना पढ़ लें, इतना कर लें। उसके अलावा भी अगर कोई चीज़ कुछ अनोखी सोचता है, जैसे फिल्म मेकिंग सोचता है या कुछ ऐसी क्रिएटिव फील्ड सोचता है, तो उसको उसके लिए बहुत सारे चैलेंजेस होते होंगे। मुझे मैंने लास्ट आपकी अचीवमेंट देखी थी, आप समिट पे गए हुए थे, लियारी टू स्वीडन। इस सफ़र को ज़रा बताएं ना कि ये कैसा रहा, ये कैसे हुआ, ये कैसे मुमकिन हुई चीज़ें, क्योंकि I am sure कि उसके पहले की स्ट्रगल तो मैं तो आपके साथ ही था, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपकी स्टोरी से लोग जो है वो क्या सीख, मैं चाहता हूँ सीखें लोग इससे।
एग्जैक्टली सर, ये आ, मेरी ज़िंदगी का ये वो दिन थे, वो लम्हात थे कि जिनको मैं कभी नहीं भूल सकता हूँ, अनफॉरगेटेबल मेरी ज़िंदगी के। और मैंने ज़िंदगी में बहुत कुछ सीखा है, अब भी सीख रहा हूँ, लेकिन जो चीज़ें मैंने यहाँ से सीखी हैं इनको मैं कभी नहीं भूल सकता। मुझे लगता है कि ये वो सफ़र था कि जिसने फ़हीम को दोबारा फ़हीम बनाया, तो जिसने फ़हीम को और अंदर से जाना, ये वो सफ़र था मेरी ज़िंदगी का। मैं अभी रास्ते में ही सोच रहा था कि क्योंकि जब आपसे बात हुई थी, आपने पूछा कि यार ये तुम कौन सी कंट्री गए थे, तो मुझे फ़ौरन से याद आया कि मैं तब तक वहाँ नहीं गया था, तब तक मैं इस कोर्स का पार्ट नहीं था। ये बेसिकली कोर्स था फॉर यंग लीडर्स जो अपने इलाके में अपनी कम्युनिटी की बेहतरी के लिए काम करते हैं, सोसाइटी के लिए जो लोग काम करते हैं, जो एक्टिविस्ट हैं, ये प्रोग्राम उनके लिए था। एस आई लीडर लैब इस प्रोग्राम का नाम है और ये हर साल होता है, इसके एप्लीकेशंस आते हैं स्वीडन में। सो जो भी लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, जो भी लोग सीखना चाहते हैं या अपने काम को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं बाहर स्वीडन में, तो वो अपॉर्चुनिटी अवेल कर सकते हैं। स्वीडन जाने से पहले मैं आपको सिर्फ छोटा सा फ़र्क बताता हूँ। स्वीडन जाने से पहले मुझे ऐसा लगता था कि यार लोगों की गलती है, लोग हमारी बात नहीं सुन रहे हैं, लोग हमारी बात नहीं मान रहे हैं, ये लोग जो है कभी नहीं मानेंगे, ये लोग ऐसे हैं या ये लोग वैसे हैं, या मेरे साथ फ़लाने ने बुरा किया, फ़लाँ ने बुरा किया मेरे साथ, मैं मैं जो है विक्टम हूँ। मैं खुद को विक्टम समझता था कि यार हम विक्टम हैं, हम इतना अच्छा काम करते हैं, लोग अप्रिशिएट ही नहीं करते, लोग बुलाते नहीं हैं, लोग एक्नॉलेज नहीं करते। वहाँ जाने के बाद मेरा पर्सपेक्टिव चेंज हो गया कि भाई आपकी क्या कोताही है, आपकी क्या गलती है। तो अब मुझे लगता है कि यार लोग अपनी जगह बिल्कुल सही हैं, आप अपने आप को जानें कि आप कहाँ पे मिस्टेक्स कर रहे हैं, आपसे कहाँ गलती हुई है, ऐसा क्या किया है आपने जो लोग आपको एक्नॉलेज नहीं कर रहे हैं। और अगर नहीं कर रहे हैं इट्स ओके, कोई मसला नहीं। और अगर तकलीफ़ दे के जा रहे हैं be it's okay, this is the part of life, no worries. कोई अगर ऐसा कर रहा है वो वो उनकी ज़िंदगी है, वो आपकी नहीं है। तो उससे आप अपने आप को अफेक्ट ना करें, आप जो है उससे भी सीखें, उस दुख से भी सीखें, उस तकलीफ़ से भी सीखें। तो मैंने ये सीखा कि भाई आप अपने आप को जानें, अपने आप को पढ़ें। और काफ़ी अरसे पहले बुल्ले शाह ने तो इस पर बात भी की है ना कि पढ़ पढ़ अपने आप नो, बाकी लोगों को पढ़ के क्या करना है, बाकियों की ज़िंदगी में आपने क्यों झांकना है भाई। आप अपने आप को पढ़ें, अपने आप को जानें, और दुनिया यही पे है। बाकी इसके अलावा सबसे जो ज़बरदस्त चीज़ रही वो ये रही कि दुनिया भर से क्योंकि लीडर्स आए हुए थे तो उनसे सीखने का बहुत मौका मिला और कहीं ना कहीं बहुत फ़ख्र भी महसूस हुआ अपने आप पे, अपनी कम्युनिटी पे, अपनी कंट्री पे कि यार हम बहुत अच्छे हैं। जब लेबनान से लोग आए थे, सीरिया से लोग आए थे, इवन फ़लस्तीन से लोग आए थे, जॉर्डन से लोग आए थे, हमने देखा कि उनकी जो स्टोरीज़ थी, उनकी जो कहानियाँ हैं वो कुछ भी नहीं है सर। तो कहीं ना कहीं मैं फ़ख्र महसूस कर रहा था कि यार हम बहुत अच्छे हालात में हैं, क्योंकि लोग अक्सर बाहर जाते हैं तो वो बाहर की तारीफ़ें करते हैं कि जी बाहर ऐसा है, बाहर वैसा है। वो बाहर जो एक्सपीरियंस करते हैं, जो चैलेंजिंग एक्सपीरियंस होता है, उस पर बातचीत नहीं कर रहे होते। तो मैंने ये सीखा कि हम जैसे भी हैं बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
अल्हम्दुलिल्लाह।
और थर्ड जो चीज़ थी वो एक नया एक्सपोजर था मेरे लिए, क्योंकि मेरी ज़िंदगी का वो टाइम आ गया था कि I was very exhaust. मैंने कहा यार अब मैं क्या करूं, काम तो हम कर रहे हैं, वो जो होता है ना कि आपको फ्यूल की ज़रूरत होती है कहीं ना कहीं। तो मैंने कहा यार पिछले आठ सालों से कोई लर्निंग नहीं हुई ज़िंदगी में, बस यही है कि हम काम कर रहे हैं, चीज़ें बना रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं। अल्टीमेटली जो है वो ज़रूरत थी अपने आप को you know fuel डालने की। सो ये वाला जो सफ़र था, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिला और पता चला कि एग्जैक्टली हम कहाँ खड़े हैं। और ये है कि अब उन लर्निंग्स पे हम काम कर रहे हैं। जो कुछ मैं सीख के आया हूँ, मेरी कोशिश है कि यार जो दूसरे टीम के लोग हैं, साथी हैं, कम्युनिटी के लोग हैं, अब उनको सिखाया जाए। तो अब इस प्रोसेस पे हैं हम।
चलिए, ये तो बहुत अच्छी बात है कि पहले आपने ख़ुद उसको लर्न किया, ख़ुद सारी चीज़ें फेस की।
अरशद भी एक और बात ये कि सबसे जो अच्छी लर्निंग रही चौथी, वो ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट रही। एक तो ये कि आप अपने आप को एम्पावर करते हो, दूसरा ये कि आप अपने इदारे को कैसे एम्पावर करोगे। अगर आपके पास रिसोर्सेज नहीं हैं, अगर आपके पास लोग नहीं हैं, तो किस तरह आपको लोग ढूंढने हैं, किस तरह से आपको लोग जोड़ने हैं, जो शायद हर कोई आप जैसा नहीं है। सो किस तरह जो है आपको वो लोग ढूंढने हैं जो आपके मकसद के साथ जुड़े हैं, जो आपके मकसद को समझें, वो बहुत चैलेंजिंग पार्ट है।
लेकिन वो सीखा हमने कि without any resources how to run your organization, ये सबसे बड़ा पार्ट था।
टिपिकल लैंग्वेज में गए तो जुगाड़ <laughs> जुगाड़ सीखा कि कैसे करना है, नहीं है तो यही करना है।
जुगाड़ जो बात है, जुगाड़ की जो असली थ्योरी थी वो मैंने वहाँ पे सीखी है। जो जो ट्रू मतलब शॉर्टकट वाला जुगाड़ नहीं, जो डिटेल जुगाड़ होता है कि यार आपने टेक्निकली जो जुगाड़ होता है, जुगाड़ है क्या, वो हमने वहाँ से सीखा।
टेक्निकली जुगाड़। Nice, very nice, very nice. अच्छा आप देखें, ये तो बहुत बड़ी अचीवमेंट थी कि आप Pakistan को वहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे थे, ये ये तो हम सब के लिए फ़ख्र की बात है। आप जैसे यहाँ पे भी मेहरदर आर्ट एंड प्रोडक्शन जो है वो प्रोडक्शन हाउस चला रहे हैं, फिर Mehr Ghar चला रहे हैं, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बेसिकली आप उसको जो ज़ाहिर सी बात है आप लीड कर रहे हैं उसको, और जिस तरह की आपका आ, आपकी लर्निंग है तो उसका बताएं ना, वो क्या आजकल क्या हो रहा है उसमें?
सो बेसिकली uh, हमारे दो ऑर्गेनाइजेशंस हैं। एक हमारा प्रोडक्शन हाउस है जिसको हम कहते हैं मेहरदर आर्ट एंड प्रोडक्शन। मेहरदर जो है वो बलोची का वर्ड है। मेहर कहते हैं प्यार को, दर कहते हैं दरवाजे को। Mehrdar mean the door of love, the door of peace. हमने सोचा कि यार एक ऐसा इनिशिएटिव बनाते हैं जो सस्टेनेबल हो, हम हो ना हो वो जगह चले, लोगों के लिए हो, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे यंग लोग आके, बुज़ुर्ग आके, जहाँ बच्चे आके, जहाँ ख़वातीन आके बैठ सके सुकून से, चाय पी सकें, बातचीत कर सकें। पहला तो मकसद ये था। दूसरा ये था कि यार एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जहाँ पे यंग लोग अगर उनके पास कोई टैलेंट है, वो उनको दिखाना चाहते हैं किसी को, तो वो आके उस जगह में दिखा सकते हैं। तीसरा मकसद ये था कि वो यंग लोग या वो ख़वातीन या वो बच्चे जो कुछ सीखना चाहते हैं उस उन स्किल से, जो क्रिएटिव स्किल्स हैं, उनसे वो आके सीख सकते हैं। और एक ऐसी जगह हो जहाँ पे लोग किताबें पढ़ें, जहाँ चाय पिएँ, जहाँ पे आप थिएटर परफॉर्मेंसेस करें, जहाँ पे फिल्म स्क्रीनिंग्स हों, जहाँ छोटा सा सिनेमा लगे। ये ख्वाब था हमारा बेसिकली। और ये ख्वाब हमने आज से छः सात साल पहले देखा था कि यार कुछ ऐसा बना के ही जाएंगे। सो फाइनली हमने 2021 मार्च के महीने में ट्वेंटी मार्च को हमने इसकी इनॉग्रेशन सेरेमनी की Mehr Ghar की। और हमें लगता था कि वो जगह बहुत बड़ी है, लेकिन अब वो जगह बहुत छोटी लगती है हमें। एग्जैक्टली वहाँ हर दिन एक्टिविटीज़ होते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, हम कुछ चार्ज नहीं करते। हम बस कहते हैं कि यार कुछ ख़रीद लो कैफ़े से ताकि जगह सस्टेन हो सके। आप चाय पी लें या कुछ स्नैक्स ख़रीद लें, लेकिन आप फ्री ऑफ कॉस्ट बैठ के किताबें पढ़ें, आप फिल्म देखें, आप बातचीत करें, प्यार की बात करें, मोहब्बत की बात करें।
और सोशल स्किल्स आपके डेवलप होते हैं सोशली। देखिए हम, अब मैं लास्ट भी कहा था, मैंने कहा हम सबसे बड़ा जो लैक कर रहे हैं ना फ़हीम, वो यही है कि हम बातचीत नहीं करते।
हम्म।
तो जब बातचीत नहीं करते वहीं से चीज़ें ख़राब होना शुरू हो जाती हैं, वहीं से ही चीज़ें डिप्रेस डिप्रेसिव हो जाती हैं। कम्युनिटीज़ पहले तो देखिए, पहले एक आप खैर हमारे से भी पहले की बात है, लेकिन हमने भी ये चीज़ें देखी हैं कि औरतें मोहल्ले में जो है ना एक सर्कल बना के बैठी हुई होती थी, एक घर के कोने में बातचीत हो रही है, मर्द हजरात जो है वो किसी होटल में या किसी कोने पे जाके बैठे हैं, वो उनके एक सर्कल बना के बैठे हुए हैं, गपशप हो रही है। ये एक सोशल एक्टिविटी होती थी जिससे आप ख़यालात को एक्सचेंज करते थे, जिससे आप रिलैक्स हो जाते थे। अब चूँकि गैजेट्स का दौर आ गया है, अब चीज़ें बहुत ज़्यादा, अब अब इंसान जो है वो ख़ुद चाहता है कि एक कमरा हो, एक फ़ोन हो और इंटरनेट हो और मैं हूँ, बस बहुत, इसके अलावा मुझे और कुछ नहीं चाहिए।
बस।
वो एक वर्चुअल दुनिया में इतना मस्त होने लग गया है कि वो रियलिटी के बहुत दूर हो रहा है। तो ये डिप्रेसिव ऑब्वियसली हो रही है चीज़, और ये अच्छा इनिशिएटिव है कि आपने उस कम्युनिटी को इस तरह के लोगों के लिए इनवाइट किया कि भाई फ्री ऑफ कॉस्ट आओ, जो एक्टिविटी करनी है, चाहे वो गिटार प्ले करना है, चाहे वो गाना गाना है, चाहे वो थिएटर करना है। लेकिन मैंने वो जगह देखी है, काफ़ी क्रिएटिव है और काफ़ी अच्छे से आपने उसको ईमानदारी से बनाया है, तो इसीलिए वो जगह नज़र आती है।
बिल्कुल ऐसा ही है।
वो ए, एक एक और चीज़ फ़हीम मुझे नज़र आती है सोसाइटी में, I am sure कि आप उसका अच्छे से जवाब दे पाएंगे, क्योंकि जो आपकी मेंटोरशिप है, जो आपकी एक गाइडेंस है, वो लोगों को काफ़ी सीखने को मिलेगा उससे। लोगों के अंदर जो है ना फ़हीम, आजकल अगर आप गौर करें, मे बी मैं गलत हो सकता हूँ, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन आ गई है, बहुत ज़्यादा रूड हो रहे हैं और बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में है। यानी इसको अगर मैं प्रिसाइसली कहूँ तो बहुत ज़्यादा वो नहीं, रशिंग सीन हो जाता है, मिक्सअप हुई हुई है चीज़ें, लोग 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 नहीं लग रहे हैं। क्या है ये, क्या हो रहा है ये?
आ, सर इसके बहुत सारे रीज़न्स हैं। सबसे आ, पहला, क्योंकि ज़ाहिर है आप उन लोगों की बात कर रहे हैं यकीनन जो Pakistan में रहते हैं, ख़ास तौर पे जो कराची में रहते हैं, जो हमारे आंखों के सामने है। सबसे जो बड़ा रीज़न है आपका वो इन्फ्लेशन है। ज़ाहिर है आपकी चीज़ें जो है वो क्लियर नहीं है, डायरेक्शन क्लियर नहीं है लोगों का कि यार क्या करना चाहिए। लोगों के पास चॉइसेस नहीं रही हैं, महंगाई आपकी इतनी हो गई है कि पीपल don't have choices. इसके साथ ही साथ जो है वो क्योंकि स्टेट का बड़ा रोल होता है किसी भी सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करने का, तो आपके तरफ से जो है वो सारे सोशल अपॉर्चुनिटीज़ रुकी हुई हैं। आप देखिए आपके पास सिनेमाज में लोग नहीं जाते अब फिल्में देखने के लिए।
आप तो सोच भी नहीं सकते ना।
उसकी वजह ये आपके पास कंटेंट ही नहीं है ना, अब क्या दिखाएंगे लोगों को, तो लोग कंटेंट नहीं देखते। और जो टीवी में हम देखते हैं ड्रामे, उसमें वही कंटेंट रिपीटेड हमें देखने को मिलते हैं कि जी उसी घर की ही कहानी है जी, बहू ने जो है वो शोहर को मार दिया, शोहर ने जो है वो दूसरी शादी कर ली, मतलब इस तरह के कंटेंट आपको नज़र आ रहे हैं टीवी पे। सोशल मीडिया आप खोलें तो आपको डिप्रेसिंग जो है वो रिलेटेड एक्सट्रीमिज़म, इंतहा पसंदी के इतने बुरे बुरे कंटेंट आपको नज़र आते हैं।
तो लोगों में बर्दाश्त जो है वो ख़त्म हो रही है आहिस्ते आहिस्ते, हमें लगता है।
सब्र जो हमारा एक हमारे दीन में है कि हमें एक ठहराव, जो हम चीज़ जो मेरा ख्याल एथिक्स है हमारे ये कि यार कि ठहराव होना चाहिए।
सब्र जो है एग्जैक्टली एथिक्स है।
और दूसरा ये हम ये भी देखते हैं कि अगर किसी ने किसी की रील्स देख ली जिसने उसने बहुत जल्दी कुछ अचीव कर लिया तो हम वहाँ से फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं यार ये कैसे इसने एक करोड़ महीना कैसे कमा रहा है ये, और स्कैमर अलर्ट हो गए हैं कितने के पचास महीने।
एग्जैक्टली कैसे कमा लिया, शॉर्टकट के चक्कर में। हाँ, शॉर्टकट के चक्कर में जो है हम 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 कहते हैं कि सब कुछ आज ही मिल जाए। तहकीक नहीं करते हम, ऑब्ज़र्व नहीं करते कि यार इतनी सस्ती चीज़ कैसे मिल रही है, इतनी सस्ती ज़मीन कैसे मिल रही है।
हाँ लालची
बस हम कहते हैं कि यार हाँ, तो एक आ गया है कि बस हर कोई ये चाह रहा है कि मैं किसी तरह कुछ ना कुछ कमाऊँ, कुछ ना कुछ बनाऊँ मैं, या यहाँ से निकल जाऊँ।
प्रोसेस का हिस्सा नहीं बनना, प्रोसेस का हिस्सा नहीं बनना, मिल जाए
हाँ हाँ, प्रोसेस का हिस्सा नहीं बनना, बस कुछ मिल जाए, कुछ मिल जाए। ऐसे बहुत सारे लोग हैं।
ऐसा है, पॉसिबल है, होता है ऐसा।
नहीं सर, ऐसा नहीं है। मुझे लगता है कि वो एक लक है।
फिल्मों में तो देखा है हमने कहा <laughs> लड़का गरीब होके गया और एकदम से हे, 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 तो फिर एकदम से जो है ना वो अमीर होके आ गया।
फिल्मों में देखा है मैंने, रियल में मैंने
क्या
एग्जैक्टली। अच्छा, मैं आप एक चीज़ और नोट करें, जो पाकिस्तानी ड्रामे हैं ख़ास तौर पे, जो क्योंकि लोग ज़्यादा वही देखते हैं, शुक्र है अब देखते हैं।
शुक्र है आप देखते हैं <laughs> वरना हम वहां से ही बाहर से ही पड़ोस से ही नहीं आ रहे थे ना पीछे।
अच्छा, अब उसमें क्या है, अब
एक ज़माना था जो पूरा एक डेकेड पूरा ट्रैप कर दिया था वो जो वो जो हमारे टाइप का जो दौर था जिसमें आठ बजे से नौ बजे ये सास बहू का ड्रामा, फिर नौ बजे से दस बजे वही सास बहू का ड्रामा दिखाते वो सारी कहानियाँ थी, और हम सारे वो केस से शुरू होने वाले सारे नाम और हम बड़े फैंस बने हुए और हम टीवी देख रहे हैं जी ये
हाँ रैप कर गया था, वही सास बहू हाँ एग्जैक्टली। अच्छा, आप देखें ना उन ड्रामों में क्या हो रहा है, बड़े बड़े बंगले, बड़े बड़ी गाड़ियाँ हैं, करोड़ों की बातें हैं जी, कोट पहने हैं और साफ़ सुथरा एनवायरनमेंट है, घरों में नौकर काम कर रहे हैं, नौकरों के साथ क्या रवैया है उनका।
हाँ, बड़े करोड़ों की बातें हैं,
अब वो कभी ये नहीं बताते कि भाई ये बंदा अमीर कैसे बना, उसकी जो गाड़ियाँ हैं वो कहाँ से आई, वो बिज़नेस क्या करता है, हम ये नहीं देखते। तो मुझे लगता है कि ये भी एक बहुत बड़ा मसला है, इम्पैक्ट कर रहा है सोसाइटी को ना।
इम्पैक्ट कर रहा है वो भी सोसाइटी,
मतलब आप सोसाइटी को वो दिखा रहे हो जो रियल में है ही नहीं, और क्या पता उस एक्टर बेचारे के पास है ही नहीं वो गाड़ी।
उसका अपना चेक बेचारे का नहीं मिल रहा। <laughs> वो खुद चैनलों पे धक्के खा रहे थे, वो खुद कह रहा है कि यार भाई मेरा हालात बहुत ख़राब है, कुछ मेरा सर वो नब्बे पिछले नब्बे दिन वाला ही चेक दे दे।
एग्जैक्टली
ये रियलिटी है, ये एक्चुअल होगी, और ये सिर्फ हमारे नहीं पड़ोस में भी होगी।
this is this is a reality. Exactly, इस सब में एग्जैक्टली।
ये सारा हम शशका है, ये दिखाना है कि जी हम देखो है मेरे नौ सौ करोड़ रुपये अलमारी में रखते ना सर, मेरी पेमेंट का क्या हुआ। तो ये ये तो और इतना, लेकिन ये बड़ी ज़बरदस्त आपने बात कही कि इन्फ्लेशन, कि इन्फ्लेशन की वजह से ऑब्वियसली फ्रस्ट्रेशन हो गई है सोसाइटी में। अच्छा, मैं एक बड़ी प्रोसेस के ऊपर एक बात कहना चाहता हूँ कि जैसे अगर प्रोसेस को अगर समझना है किसी को तो क्रिएटर को देखें, अल्लाह पाक को देखें, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त एग्जाम्पल दी हुई है हमको। अगर हम ऑब्जर्व करें ना, इंसानों को देखें, बताया यही गया कि मुशाहिदा करो, इकरा पढ़ो, तहकीक करो। मैंने इतनी सारी चीज़ें खोल कर रखी है, आप पढ़ो ना, समझो ना।
माँ बच्चा कंसीव कर रही है, पूरा नौ महीने का प्रोसेस है, प्रोसेस पूरा हुआ, बच्चा सेहतमंद, आपको रिजल्ट मिल गया बच्चे की सूरत में। ऐसा नहीं कि आज शादी हुई और कल बच्चा हो गया, यानी ठहराओ, रुको, आज फसल, अब मैंने शायद वो अजीब ही एग्जाम्पल दे दी माँ बच्चे की, लेकिन चले आज फसल अगर हम डालते हैं अपने उसमें जो खाद के अंदर बीज डालते हैं तो फसल को एक टाइम लगता है कि जी ये इतने तीन महीने बाद ये इतनी इसकी घास आएगी, फिर अनाज आएगा। हम जो बज़ाते खुद जो कर रहे हैं अभी ये कर रहे हैं कि आज ही आज हमने ये बीज डाला और सेकंड है मुझे ये ऊंचा जो है ना नारियल का दरख्त चाहिए। तो हम क्यों नेचर से नहीं सीखते ये चीज़?
सर सबसे पहले तो <clears throat> मैं आपकी बात को सेकंड करता हूँ कि जो माँ बच्चे वाली मिसाल दी आपने, आपको उस पर बिल्कुल हेजिटेट नहीं होना, बहुत ज़बरदस्त मिसाल दी आपने। पहला जो मैसेज आपका था वो खुदा पे था और दूसरा माँ पे था। तो आप देखें कि ये एक नेचुरल सिस्टम है कि औरत कितनी पावरफुल है, कि उन्होंने हमें जन्म दिया है, मेरी माँ ने मुझे पैदा किया है, आपको पैदा किया है।
हम्म। बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि हमें बहुत फ़ख्र से जो है माँ बच्चे वाली मिसाल देनी चाहिए, चाहे किसी भी हम प्लेटफॉर्म पे हों, चाहे किसी बड़े से बड़े स्टेज पे हम क्यों ना हों, क्योंकि हमें लग हम हम अक्सर बात नहीं करते ना, हेजिटेट करते हैं ना कि यार मैं नाम लूँगा तो शायद किसी को बुरा लग जाएगा, लगने दे सर, कोई मसला नहीं, लेकिन हमें अपनी जो जो माओं की आ, जो स्ट्रगल है, जो उनकी तकलीफ़ है, उस पर ज़रूर बात करनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि अगर आपको ठहराव, सब्र और बर्दाश्त सीखना है तो वो आपको एक औरत ही सिखा सकती है,
वाह वाह वाह, क्या बात, क्या बात, ज़बरदस्त बात।
वो आपको सिखा सकती है। आप देखें ना सर, आप अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं ख़वातीन के लिए Pakistan में। आपने जो बात कही, I know कि फ़ादर का अपना स्ट्रगल होता है, भाई का अपना स्ट्रगल, सभी स्ट्रगल करते हैं, लेकिन इस वक्त Pakistan में जो वर्स्ट हालात हैं, इसमें जो सबसे जो तबका चल रहा है वो औरतों का है। आपकी वर्ल्ड इकनॉमिक जो फोरम है उनकी रिपोर्ट भी है ट्वेंटी ट्वेंटी टू की कि Pakistan is the worstest country for the womens and girls. और ये हकीकत है सर, आप दूर ना जाएं, मैं मैं दूर नहीं जाऊंगा, मैं अपनी कम्युनिटी की मिसाल दूंगा कि अगर एक लड़का जो है वो ड्रग्स ले रहा है, हम उसे बलूची में कहते हैं लापावर।
अच्छा।
अग हाँ लापावर। अगर वो ड्रग्स ले रहा है, वो सही नहीं है, वो काम नहीं कर रहा, वो चोरी चकारी करके जो है वो नशा कर रहा है, तो उसका हल क्या है घर वालों की नज़र में?
हम्म।
शादी करा दो, शादी करा दो, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा।
हम्म, ये बड़ा कॉमन है, ठीक हो जाएगा।
भाई वो औरत है, कोई रिहेबिलिटेशन सेंटर नहीं है कि वो ठीक हो जाएगा।
हम्म।
और बचपन में जब बच्चा मस्ती करता है क्लासरूम के अंदर, तो टीचर सज़ा के तौर पे उसको लड़की के पास बिठाती है कि यहाँ बैठ जाओ, ये तुम्हारी सज़ा है, लड़कियों के क्लास में बैठ जाओ। शायद ये हुआ भी है आपके साथ या आपने देखा भी है, सुना भी है आपने।
ये सुना है मैंने, ये मैंने सुना है।
और जो मेरी
हमारे इतने नसीब का, हमारे टाइम में तो लड़कियां थी नहीं, हम सारे बॉयज़ स्कूल वाले हैं। <laughs> अच्छा, I am sorry, मैं टॉपिक से हट रहा हूँ।
आ, हाँ, तो लेकिन it's true कि आपको अब आप वो सर्कल जो है वो साइकिल आप ज़रा रिपीट करें कि बचपन में लड़की को सज़ा के तौर पे वहाँ बिठाया जा रहा है।
हाँ। अच्छा, आप कभी बैठे हुए ऐसा हुआ है कभी ये आपने के दोस्त वगैरह के?
मैंने देखा है, हाँ, मेरे दोस्तों के साथ ऐसा हुआ है कि उनके सर में पोनियाँ बांध रही हैं, टीचर ने जो ना वो पोनी बांध ली अगर बाल बड़े हैं, यानी आप एक लड़की हो, मतलब तो क्या हो गया, लड़कियाँ बुरी तो नहीं होती ना, वो इतनी भी तो बुरी नहीं कि आपने जी इस तरह से दिखा दिया।
हाँ,
तो मेरी जो रिसेंटली जो फिल्म है जो दसग्वार तवार, वो इसी पे ही है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
मैंने जेंडर बेस्ड वायलेंस पे वो फिल्म बनाई है with the support of UN Women. तो मेरी फिल्म जो है वो इसी पे ही बेस्ड है, इसी टॉपिक पे ही है कि अगर लड़का ड्रग अब्यूज़र है, कुछ ले रहा है तो शादी करा दो ठीक हो जाएगा। और वापस उसके बाद जो है हम लॉ को फॉलो नहीं करते ना, जो कानून है। अगर लड़की तंग आ गई है लड़के से, वो बैठना नहीं चाह रही, तो भाई एक लॉ है, आप फॉलो करें उसको। हमारे पास होता ये है कि खैर है ना यार, चाय पी लो, बात ख़त्म कर दो,
एक और नई भी चीज़ हो जाती कि बच्चा पैदा कर लो तो मामला बेहतर हो जाएंगे।
तो मामला बेहतर होता है।
बच्चा सफ़र करता है फिर बाद में,
आप अंदाज़ा लगाएं सर
बच्चा एक डिप्रेसिव फैमिली में पैदा हो रहा है, उसका क्या रिजल्ट क्या निकलेगा आगे।
कितना बड़ा रिस्क हम उठा रहे हैं उस बच्चे के लिए। उस
ये तो पेरेंट्स भी, मैं ये कहूँगा फ़हीम साहब कि इस पर पेरेंट्स को मैं कसूरवार ठहराऊंगा ना।
डेफिनेटली सर, पेरेंटिंग है ही नहीं ना आपके पास। देखें, हमें जो पढ़ना चाहिए हम वो नहीं पढ़ रहे हैं, हमें जिस चीज़ पे लिखना चाहिए हम वो नहीं लिख रहे हैं, हमें जो बोलना चाहिए वो हम नहीं बोल रहे, जो हकीकत है, जो ट्रू चीज़ें हैं, जो ट्रू कंटेंट है, उस पर हम बात ही नहीं कर रहे ना। इसीलिए मैंने ड्रामों की मिसाल दी कि ड्रामों में आपको ये दिखाया जा रहा है कि जी आपने दूसरी शादी कैसे करनी है, सिंपल। वहाँ ये नहीं बताया जा रहा कि यार जो आपने शादी की है उसको बचाना कैसे है, आपको पेरेंटिंग कैसे करनी है। पेरेंटिंग के लिए आपके पास कोई स्कूल्स नहीं है जहाँ पे पेरेंटिंग सिखाई जाए, कॉन्शियस पेरेंटिंग सिखाई जाए। दो तरह के पेरेंटिंग्स होते हैं।
एग्जैक्टली।
एक तो होते हैं कि जी नॉर्मल आप पेरेंटिंग कर रहे हैं, जी अब्बा जो है वो नाइन टू फाइव काम कर रहा है और वो कह रहा है कि मैं पैसे कमा तो रहा हूँ।
जी जी
एक पेरेंटिंग होती है कि टाइम टू टाइम हर दो घंटे बाद अब्बा पूछ रहा है कि बच्चा क्या कर रहा है, कहाँ है, किसके साथ है, उसने क्या खाया है आज, कल उसको क्या खाना है, परसों उसको क्या खाना है, उसको मुझे कहाँ ले जाना है, उसके साथ बात क्या करनी है बच्चे के साथ। हमारे माशरे का सबसे बड़ा मसला ये है कि बाप का जो रोल है वो विलन का रोल है। अम्मी अक्सर कहती है बेटा सब्र करो, अब्बा आ जाए तो बता दो।
बना दिया गया है। हाँ, अब्बा अब्बा को आने दो।
तो बाप को विलन बनाए, हालांकि बाप एक अच्छा दोस्त हो सकता है, इवन माँ एक अच्छी दोस्त हो सकती है अपने बेटे की।
बिल्कुल।
तो जो Conversation है ना अरशद भाई, वो नहीं होती। अब माँ बेटे के बीच Conversation उस तरह से नहीं होती, बाप और बेटे के बीच Conversation उस तरह से नहीं होती जिस तरह होनी चाहिए। आप देखिए पॉलिटिकल डिस्कशंस नहीं होते, सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव पे बात नहीं हो रही होती, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या बात होती है, हाँ भाई बिल भरा तुमने, हाँ भाई तुम्हारे रिज़ल्ट का क्या हुआ, हाँ भाई ये दोस्त कौन है तुम्हारा, नॉर्मल बातें हो रही हैं। तो मुझे लगता है कि अब हमें थोड़ी खुल के बात करने की ज़रूरत है, खुल के, और ख़ास तौर पे हमें फेलियर्स पे बात करने की ज़रूरत है, क्योंकि हम फेलियर्स पे कभी बात नहीं करते। हम हमेशा कहते हैं कि सक्सेस पे बस बात करो, जो अच्छी चीज़ें हैं वो बताओ लोगों को, फेलियर्स नहीं बताने हम।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। और दूसरा ये कि हम जो मैं अभी देखता हूँ बच्चों को जिस तरह के ये जो बातचीत नहीं हो रही बच्चों से, या बच्चों से एक महदूद बात हो रही है कि जी क्या कर लिया, और बड़ा एक रूडली बात हो रही है। पेरेंट्स को चाहिए कि अच्छा दोस्त बने, अच्छे से उसको काउंसल करें। हम जो बच्चा पैदा हुआ, जो हम बात कर रहे थे कि वो बच्चा तो बेचारा फ्रस्ट्रेटेड माहौल में पैदा हुआ, अब वो जो बच्चा है वो सोसाइटी और एक अजीब दोस्तों की नज़र हो जाता है। जो बच्चा वो ड्रग के उस बच्चे से पैदा हुआ, जो भी माँ बाप ने कहा ना बच्चा पैदा कर लो ठीक हो जाएगा, मैं तो उस बच्चे के अब वो, अब वो सोच रहा हूँ उसके सर्कल को कि वो जब पैदा हो गया जिस घर में, अब वो क्या हो रहा है, एक तो उसके अम्मा बाप बात नहीं करते, सबसे बड़ी मुश्किल बात तो ये होती है ना, माँ बाप को जब भी देखा तो एक चीखते हुए देखा, अल्लाह माफ़ करे अब्यूजिंग लैंग्वेज ही देखी, क्योंकि ये देखा है मैंने बहुत। तो वो बच्चा क्या कर रहा होता है, बाहर गली के मोहल्लों में लड़कों के साथ बैठ रहा है। उस एक देखें ना, एक नस्ल दर नस्ल चीज़ें किस तरह ख़राब होती जा रही है कि अगर हम पहले ब्लॉक में ही उसको रोक के उसको ठीक कर देते, उसको रिहैब ले जाते, उसकी शादी ना कराते, तो कितनी चीज़ें ठीक हो सकती थी।
दैट्स वाई सर, इसीलिए हम कोशिश करते हैं कि ऐसा कंटेंट बनाएं, चाहे अपने डॉक्यूमेंट्री की सूरत में, चाहे शॉर्ट फिल्म्स की सूरत में, चाहे जिन बच्चों को हम काम सिखाते हैं उन्हें भी हम बताते हैं कि भाई कितना इम्पोर्टेंट है कि आप अपनी कहानियों में हकीकत को बयान करें, जो ट्रू स्टोरीज़ हैं आप उन पे बात करें। लोग नहीं देखेंगे इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, लोग आपका मजाक उड़ाएंगे इट्स कम्प्लीटली ओके, लेकिन आप दिखाएं, आप अपना फ़र्ज़ पूरा करें, अटेम्प्ट करें आप।
अटेम्प्ट तो करें, अटेम्प्ट तो करें, हाँ।
आपने आ, सिर्फ जो है वो व्यूवरशिप के चक्कर में और आपने लाइक्स के चक्कर में, सब्सक्राइब्स के चक्कर में ये नहीं करना कि जी बस आपने कॉमेडी दिखा दी और आपने अपनी जो लाइफ है, जो जो रियल लाइफ नहीं है आपकी, कि जी आप तैयार हो रहे हैं, आप घर से बाहर निकल रहे हैं, आप व्लॉगिंग कर रहे हैं, आप कर वैसे भी रहे हैं। मेरे एक उस्ताद ने बड़ी अच्छी बात कही थी कि तुम वैसे ही कर रहे हो, कुछ अच्छा करो,
कुछ प्रोडक्टिव कर लो उसमें,
कुछ ऐसा करो कि जो इम्पैक्ट क्रिएट करे। अरशद भाई ये बात मुझे काफ़ी टाइम बाद समझ आई है कि यार ये इम्पैक्ट क्या होता है, व्हाट इज़ इम्पैक्ट, और ये क्रिएट करना क्यों ज़रूरी है, ये कौन सी इम्पैक्ट की हम बात कर रहे हैं। सो, इसी एग्जैक्टली जो असर करे, जो दिल को जाके लगे।
असर तो करे, असर तो
और शायद लोग आज नहीं देखेंगे आपके इस कंटेंट को, कल देखेंगे, परसों देखेंगे, एक साल बाद देखेंगे।
सर लूज टॉक देखे ना कितना ज़्यादा वायरल हुआ बीच में, कितना ज़्यादा वायरल हुआ, हालांकि उस वक्त का वो बहुत ज़्यादा मास्टरपीस था, फिर बीच में वायरल हुआ, अब भी होता रहता है क्योंकि वो उसने ऐसा उस प्रोडक्ट में ऐसा कुछ था, या हमारे जितने भी नेशनल टीवी के जो पुराने ड्रामास थे वो बड़े इम्पैक्टफुल थे।
इतना ज़्यादा होगा सर लूज एग्जैक्टली।
हमें काफ़ी चीज़ें सीखने को होती थी। फैमिली किस तरह रन करनी है, फैमिली को किस तरह डील करना है, सिचुएशंस को कैसे देखना है। सिर्फ लव लव एंगल ही नहीं थे कि जी ये लव एंगल तो जी फलाने का दो लड़कियां एक लड़का, एक लड़की दो लड़कियां, जो मैं अक्सर कहता हूँ कि जी एक ड्रामे के पोस्टर, अगर आप हमारे मोस्टली ड्रामा Pakistan के देखें, नो ऑफेंस, मैं वैसे किसी को वो नहीं करके कह रहा कि जी पॉइंट आउट करके, तो मैं ज़्यादातर यही देखता हूँ, इंक्लूडिंग हम भी यही कर रहे होते हैं ऑब्वियसली, कि एक लड़के का फ़ोटो बीच में, दो लड़कियाँ यूँ क्रॉस में आती हैं, <laughs> ठीक है, कभी एक लड़की बीच में, एक लड़का गुस्से से यूँ आ रहा है उसके फ्रेम में एनिमेट हुआ हुआ, और एक लड़का बिल्कुल सीधा सा सिंपल सा यूँ आया हुआ है। तो यानी इसी तरह का ही कुछ माहौल है।
ऐसा ही है।
हम तीसरा कोई पोस्टर बना ही नहीं रहे। <laughs> मतलब
एग्जैक्टली
ये क्या हो रहा है, ये क्या मतलब किस तरह ये चीज़ें हो रही हैं?
एग्जैक्टली सर, इस पे जो है बहुत ज़्यादा काम करने की नीड है।
हाँ।
असल में जो लोगों की कंसिस्टेंसी है ना, एक तो वो नहीं रही है, और लोगों को जो है वो ग्लैमर बड़ा पसंद है।
हम्म।
लोग कहते हैं कोई सनसनी सी चीज़ हो।
सर लोगों को तो सब पसंद है ना।
हम्म।
अब ये मसला ये भी तो है कि मैं अक्सर, मुझे अक्सर कोई कहता है ना कि यार ये चल रहा है, मैंने कहा चल तो फिर वो बहुत सारी चीज़ें रही हैं, तो आप वो बनाओ, ठीक है, आप वो भी बना लो, वो भी चल रही है।
हम्म। बहुत सारी चीज़ें रही। एग्जैक्टली।
यार आप जो हो ना सोसाइटी में, जो आपका कंटेंट क्रिएशन या आप या प्रोडक्शंस करते हैं, आप हैं सर्जन। यही चीज़ अगर मोहसिन मखमल बाब या ईरानी फिल्म मेकर्स या इस तरह के लोग अगर सोचते जी फाशी चल रही है तो हम बना रहे, मिसाल है, तो वो आज ईरान इतना बड़ा सिनेमा नहीं बनता। उन्होंने कहा कि जी सर्जन हम बैठे हैं, हमें पता है कि कहानी को कैसे बताना है, हमें पता है कि कहानी को ऐसे दिखाना है, हमें पता है कि किस तरह जान डालनी है कंटेंट में, कुछ प्रोडक्टिव, कुछ इम्पैक्ट क्रिएट करने वाला कंटेंट बनाना है।
हम्म।
वो नाइन्टीज़ में शुरू कर चुके थे सर,
ऐसा ही है सर। आपको पता है एक और मसला अरशद भाई,
ऐसे ही नहीं वो ऑस्कर लेके जा रहा ईरान।
एक सबसे बड़ा मसला ये भी है कि जो Pakistan में हम गैप देखते हैं कि जो यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटीज़ हैं Pakistan में, इनका और इंडस्ट्री का कनेक्शन बहुत लूज़ है। हम नहीं देखते कि यार इंडस्ट्री के लोग जो है वो यूनिवर्सिटी में जाके पढ़ाएं।
हम्म।
तो बच्चा जब ग्रेजुएट करता है विजुअल स्टडीज़ से, खैर मैंने तो नहीं किया, लेकिन मैं देखता हूँ कि आजकल के जो बॉयज़ ग्रेजुएशन या मास्टर्स करके निकलते हैं, या तो वो टीवी एड्स की तरफ जाते हैं, या तो वो एड्स बना रहे होते हैं, या वो वो जाते हैं बाहर पढ़ने, या तो वो इन्हीं ड्रामों में काम कर रहे होते हैं, और हम नहीं देखते कि वो कुछ प्रोडक्टिव सा बनाए।
हम्म। ऑब्वियसली उसमें पैसा बहुत है।
तो मुझे लगता है कि इसमें यूनिवर्सिटीज़ का भी काफ़ी कसूर है। अभी रिसेंटली एच ने जो है वो लागू किया है कि जी हर यूनिवर्सिटी में ह्यूमन राइट्स का जो सब्जेक्ट है वो लाजमी पढ़ाया जाए, इंसानी हकूक़ का।
अच्छा, कंपलसरी,
एग्जैक्टली कंपलसरी किया हुआ है। तो ये है कि आप पढ़ क्या रहे हैं, अगेन वही बात जो मैंने पहले की कि आप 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 बोल क्या रहे हैं, आप देख क्या रहे हैं, वो बहुत मैटर करती हैं।
सही बात है,
और हम ये है कि हर चीज़ बता रहे होते हैं, सब कुछ नहीं बताना आपने, आपने वो बताना है जो इस वक्त एक्चुअल इशू है आपकी सोसाइटी का, आपको वो बात बतानी है।
सही बात। हाईलाइट करें उन इश्यूज़ को जिनसे कोई सोसाइटी में चेंज आए, कुछ फ़ायदा हो, कुछ चीज़ें हो। आप देखिए डॉक्यूमेंट्री हो या कोई भी विजुअल है, वो बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करता है।
हम्म।
वो आप, मैंने तो ये देखा है कुछ फिल्में आपने देखी होंगी जिससे आप बड़े हिल गए होंगे कि यार क्या कंटेंट बनाया है, क्या जानदार चीज़ थी।
कहानियाँ फ़हीम बहुत हैं, कहानियाँ। और लोग कहते हैं ना कि जी हमारे पास कंटेंट की कमी है, हमारे पास उस तरह के वसाइल नहीं है। आप ही के साथ अगर मैं भी एक लियारी का चक्कर लगा लूँ या सुल्तानाबाद का चक्कर लगा लूँ या कोई एक छोटी मोटी जगहों का चक्कर लगा लूँ, ऐसे ऐसे स्मार्ट लोग बैठे हैं और अगर उनके साथ आप डिस्कस कर लेना कि ये क्या तुमने ये कैसे किया था, आप उनकी कहानी को सिर्फ अच्छे से दिखा देना, वो फिल्म है सर। कहानी अच्छे से सुनानी है आपने, कहानी अच्छे से दिखानी है आपने। ये दूसरे जो ममालिक हैं वो क्या करते हैं, वो यही तो करते हैं कि जी सब्जेक्ट है जी, ये मोबाइल है, आप इसके ऊपर फिल्म बना दो आप पूरी। हम बोलते हैं यार इसको तो हम यूज़ करते हैं, फिल्म थोड़ी बनती है। एक बात है, आप बनाते हो फिर उसमें अंदर कुछ एक ऐसा माहौल बनाते हो। अभी रिसेंट एक फिल्म में देख रहा था, उस फिल्म में मुझे हिला के रख दिया। मैंने कहा यार ये क्या कंटेंट है, मतलब इतनी छोटी सी स्टोरी उन्होंने किस तरह से मोटिवेट किया कि लाइफ ख़त्म नहीं होती, लाइफ को रीस्टार्ट करो, मोटिवेट करो कि इस चीज़ पे आप अड़े रहोगे जी मिलेगा तो मिलेगा ना। नेचर का भी तो एक लॉ है ना, law of attraction, law of attraction यही तो है कि आप मांगो तो सही कि वो चीज़ मिलेगी तो मिलेगी।
हम्म।
उस फिल्म में दिखा दिया, बखूबी दिखाया, टेक्निकली दिखाया, लॉजिकली दिखाया।
हम्म।
ऐसा भी नहीं कि उड़ते हुए कोई आया तो लात मार के गिरा दिया, ना ना ना, उन्होंने दिखाया, रिसर्च के साथ दिखाया। कहानियाँ बहुत हैं, कहानी बना नहीं रहे सर।
बना नहीं रहा सर। इसी इसीलिए जो है हम रिसेंटली आपने देखा भी होगा, हम लियारी फिल्म फेस्टिवल करवा रहे हैं। उसका नाम हमने रखा है हमारा लियारी फिल्म फेस्टिवल।
हमारा लियारी फिल्म फेस्टिवल, ये चीज़ ज़बरदस्त, ये इनिशिएटिव ले लिया भाई ने।
बिल्कुल।
तो ये कब हो रहा है सर बताएं, हम भी आएंगे आपको देखने, क्या कर रहे हैं आप। और
Sir you will be the one of जज।
अरे प्लेजर से
<laughs> मैंने आपको देखो ऑनलाइन इनविटेशन दी है।
सर, आप आप आपके प्लेजर, और आप ना भी बुलाते तो मैं तो वैसे भी आता, क्योंकि मेरी तो फैमिली है आप, और जिस तरह का आप काम कर रहे हैं, मैं तो मैं यकीन करें बड़ा हेजिटेट कर रहा हूँ आपसे आज Podcast करते हुए, क्योंकि मैं इतना कुछ मतलब बहुत ज़्यादा आपने इम्पैक्ट की जो हम बात कर रहे थे ना कि यार कुछ ऐसा बनाओ कि इम्पैक्ट करे, आपने इतना इम्पैक्ट किया है मेरी लाइफ में, तो मैं वैसे ही कॉन्शियस हूँ, मैं वैसे ही जन जनरली बड़ा, क्योंकि आज मेरे बंदे भी देख रहे होंगे, बच्चे भी देख रहे होंगे कि आज थोड़ा बहुत ज़्यादा सीरियस थोड़ा एक वो वाला माहौल है।
सर बिल्कुल। करें। अरे सर। <laughs>
तो सर ये लियारी फिल्म फेस्टिवल हो रहा है और फिर इंशाल्लाह उसमें जो है वो लोग आएंगे, फिल्म अपनी दे रहे हैं, सबमिट कर रहे हैं लोग।
सर ऐसा ही है। एग्जैक्टली, हम अब भी लोगों को कह रहे हैं कि अपनी फ़िल्में सबमिट करें। बेसिकली ये फेस्टिवल हो रहा है लियारी में थर्ड मार्च को।
कब हो रहा है? थर्ड मार्च को।
थर्ड मार्च को हम कर रहे हैं। वेन्यू अभी तक हम डिस्क्लोज़ नहीं कर रहे, लेकिन अगर आप हमारे पेज पे जाएंगे, हमारे वेबसाइट पे जाएंगे, हमारा लियारी फिल्म फेस्टिवल डॉट कॉम, तो वहाँ सारी तफसीलात आपको मिलेंगी।
ओके।
नंबर वन। नंबर टू, इसका जो सबसे बड़ा पर्पस है वो यही है कि let's celebrate the Lyari, celebrate the young artist of Lyari.
Celebrate the young artist.
जो भी लियारी के स्टोरीज़ हैं, लियारी की कहानियाँ हैं, चाहे वो खाने पे हो, चाहे हेरिटेज की स्टोरीज़ हो, चाहे स्पोर्ट्स हो, चाहे आर्ट से रिलेटेड स्टोरीज़ हो, उन सबको हम सेलिब्रेट करेंगे। वहाँ के जो फिल्म मेकर्स हैं हम उन्हें सेलिब्रेट करेंगे। और बाहर के जो फिल्म मेकर्स हैं सर, उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी है कि आप अगर फिल्म मेकर्स हैं, अगर आप डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाते हैं, अगर आपने कोई ऐसी चीज़ बनाई है जो लियारी पे है, लियारी के लोगों पे है।
और बाहर के जो फिल्म मेकर्स
तो आप भी आएँ और हमारे साथ इस कारवां में शामिल हो जाएं, अपनी फ़िल्म सबमिट करें, वो हम फ़िल्में देखेंगे और इसमें प्राइजेस भी हैं, अवार्ड्स भी हैं।
चलें जी, तो ये तो बड़ी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है लोगों के लिए जो भी इस वक्त आर्ट से रिलेटेड लोग हैं, जो समझते हैं कि कुछ हमने भी करना है। तो फ़हीम, बहुत अच्छा लगा आज बात करके, आज का सेशन मेरे लिए बहुत ज़बरदस्त रहा और वक्त की कमी रही मेरे नज़र में, मुझे और भी बहुत सारी बातें आपसे करनी थी जो मुझे लगता है कि फिर कभी हम इंशाल्लाह फेस्टिवल जब आपका हो जाएगा, जब आपका टाइम होगा सुकून से, तो हम इसको जो है ना पार्ट टू भी करूँगा, क्योंकि मुझे असल में जो मेरी दो तीन कहानियाँ जो मुझे आपसे सुननी थी ना वो रह गई है।
पार्ट टू भी करेंगे।
असल में जो मुद्दा है ना जो मैं बताना चाह रहा हूँ, एक तो एक्चुअल स्ट्रगल जो आपकी लाइफ की थी ना मुझे वो सुननी थी, जो आज हम नहीं उस तरह से सुन पाए। एक वो मुझे बड़ा बेसब्री से जो है ना वो सुननी है कि एक आपकी जो लाइफ की जो एक सर्कल है ना, किस तरह से जो वो स्टोरी मैंने सुनी है, मैं चाहता हूँ कि वो लोग सुने।
जो सर्कल है, एग्जैक्टली
तो आपने इस वादे के साथ आज जो है ना हमें जो है ना अलविदा कहना है कि आपने दोबारा फिर कभी इंशाल्लाह जब भी आपके पास टाइम हो तो आप पार्ट टू करने के लिए जो है ना वो आपने सीक्वल्स तो काफ़ी देखे होंगे कि फ़लानी चीज़ आ रही तो इसका पार्ट टू, ये इसका आ रहा तो पार्ट टू, ये इसका भी पार्ट टू आपको मैं कहते हैं ना सीज़न वन की जो है ना वो कामयाबी के बाद इसका सीज़न टू लाएंगे तो सेकंड एपिसोड भी हम ज़रूर शूट करेंगे इंशाल्लाह वेरी सून।
व्हाई नॉट, ज़रूर।
तो फ़हीम, अपनी ऑडियंस को, अपने देखने वालों को, अपने प्यार करने वालों को कोई अगर मैसेज देना चाहें तो प्लीज़ आप दे सकते हैं।
uh, मेरा एक ही मैसेज है जो uh, मैं आजकल देता हूँ तमाम लोगों को, तमाम दोस्तों को। सबसे पहला तो ये कि अपने आप को चेंज करने की कोशिश करें, छोड़े दूसरे की लाइफ, वो चेंज हो ना हो, लेकिन आपने ख़ुद को चेंज करना है और आपने एक्सपोजर हासिल करना है, आपने निकलना है, आपने घर से निकलना है, आपने जो है वो नई चीज़ें Explore करनी है, पॉजिटिव रहना है आपने। और आप कोशिश करें कि नेगेटिविटी का पार्ट ना बने। जहाँ किसी की बुराई चल रही है या तो आप वहाँ खामोश रहें अगर आपको नहीं पता, या जो वो हम कहते हैं ना कि जो बायसनेस हैं उनको चैलेंज करें। अगर कोई कह रहा है कि यार फ़लाँ बंदा ऐसा है तो उससे पूछे, सवाल करें, वाई, क्यों ऐसा लगता है आपको, नंबर वन। नंबर टू, सोसाइटी के लिए स्ट्रगल करें, सोसाइटी के लिए बोलें। अगर बोल नहीं सकते तो लिखें, अगर लिख नहीं सकते तो सुनें, अगर सुन नहीं सकते तो हेल्प करें उन लोगों की जो आपके लिए काम कर रहे हैं।
Very nice, very nice, बहुत अच्छा मैसेज।
This is the message.
और जो ज़बरदस्त बात कही फ़हीम ने कि चेंज करें चीज़ों को नहीं, अपने आप को।
चेंज करें अपने आप को चेंज करें।
चीज़ें तो हम रोज़ चेंज करते रहते हैं, तो कोशिश करें कि अपने आप को चेंज करें, बेटरमेंट की तरफ ले जाएं। तो मिलते हैं अपने अगले एपिसोड में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। लव यू ऑल, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।